विन सिटी डेवलपर्स की एक और शानदार पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह से दो किलोमीटर पहले आबादी के बीचों बीच गांव से लगा हुआ वेंचर, फी गज सिर्फ पाँच हजार रुपए, नकद या आसान अकसात पर। Natco pharma, PNG, Johnson and Johnson, LV Prasad eye hospital companies के करीब, gated community, water, electricity, transport की सहूलत, मुकम्मल सिक्योरिटी और सेफ्टी के साथ। फौरी मुलाकात करें win city developers, office address beside choice function.
अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का खैर मकदम है A18 Telangana news पर। आज बरोज़ हफ्ता यानी सैटरडे बतारीख 6 अगस्त का दिन है। आइए देखते हैं A18 Telangana news का ख़ास खबरनामा। बढ़ते हैं आज की अहम खबरों की जानिब। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने हफ्ते के दिन रेड अलर्ट ऐलान किए हैदराबाद के लिए। बताया जा रहा है इतवार के दिन यानी अगस्त की 7 तारीख को कल हैदराबाद में तेज़ से तूफ़ानी बारिश होगी और रेड अलर्ट जारी किया गया। तेज़ बारिश इतवार को शुरू होगी, पीर और मंगल के लिए भी जारी रहेगी। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के मुताबिक पचहत्तर फीसद से सौ फीसद तक नॉर्थ ईस्ट इलाकों में तूफ़ानी बारिश होगी और कुछ ज़िलों में भी बारिश होने का इम्कान है। और अगस्त की 8 तारीख से अगस्त की 9 तारीख को तेलंगाना रियासत के मुख्तलिफ मुकामात पर बारिश देखी जा सकती है। आने वाले 3-4 दिन के बाद आवाम को बारिश से मिल सकती है राहत। Telangana state society development and planning society ने कहा, नशेबी इलाके में रहने वाली आवाम होशियार हो जाए, वेदर फोरकास्ट को फॉलो करते हुए सफ़र करें। Srisailam Reservior में पानी का लेवल बढ़ते हुए दिखाई दिया। इसकी वजह बताई जा रही है सैलाब का जमा पानी और कृष्णा नदी का पानी जुम्मे के दिन Srisailam Reservior में जमा हुआ। डैम के अथॉरिटीज़ ने कुल 5 गेट्स खोल दिए। करीब 2.02 लाख पानी नागार्जुना सागर की जानिब बहाया गया। बताया जा रहा है ऐसा पहली मर्तबा हो रहा है जहां श्रीसाइलम का पानी फुल कैपेसिटी तक पहुंचा। तुंगाभद्रा और अलमाटी डैम कृष्णा बेसन के सैलाब का पानी श्रीसाइलम में जमा हुआ। बताया जा रहा है आने वाले दिनों में तेज़ बारिश का इम्कान है और दोबारा श्रीसाइलम भर सकता है। मिनिस्टर के टी रामाराव को सवाल किया गया और कहा गया नूपुर शर्मा जिसने रसूल की शान में गुस्ताखी करते हुए बयान दिए थे उनके खिलाफ कसीर तादाद में आवाम एहतजाज किए, लेकिन तेलंगाना रियासत में कोई एहतजाजी पर एक्शन नहीं लिया गया। आखिर क्यों? ये सवाल किया गया था मिनिस्टर के टी आर से। के टी आर ने जवाब देते हुए कहे, नूपुर शर्मा सारे मुल्क को अपने बयान से शर्मिंदा किए और इंडिया मुल्क की तस्वीर दीगर ममालिक के सामने ख़राब की। मिनिस्टर के टी आर ने कहा जो भी नूपुर शर्मा के बयान को सपोर्ट करता है बहुत शर्म की बात है। दासोजू श्रावण ने दिया इस्तीफ़ा और जल्द ही भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं। टॉप लीडर्स की मौजूदगी में दिल्ली में वो शमूलियत हासिल कर सकते हैं बीजेपी में। भारतीय जनता पार्टी के खबरियों का कहना है मजीद 6 से 7 लीडर्स कांग्रेस से बीजेपी पार्टी में शामिल होने का अंदेशा है। जो शामिल होने वाले लीडर्स हैं एक मिनिस्टर है जो लेट वाई एस राजाशेखर रेड्डी के कैबिनेट से है और दूसरा फॉर्मर एमपी है, हैदराबाद के बाहरी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं और पुराने शहर से ताल्लुक़ रखने वाले टॉप लीडर बीजेपी में शामिल होंगे। इसके अलावा मुनुगोड़े एमएलए कोमाटी रेड्डी राजगोपाल रेड्डी, जिन्होंने यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह से मुलाकात की दिल्ली में, उनका कहना है मजीद और कांग्रेस लीडर्स बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। एनडीए कैंडिडेट जगदीप धनखड़ ने हफ्ते के दिन वाइस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में जीत हासिल की है, 500 से ज़्यादा वोट्स हासिल करते हुए। अपोजिशन कैंडिडेट मार्गारेट अल्वा को 200 वोट्स मिले। जराये से मिली इतला के मुताबिक 725 कुल वोट्स जमा किए गए, जिसमें से 15 इनवैलिड वोट्स थे। इसके अलावा इन वाइस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन वोटिंग्स में 55 एमपीज हिस्सा नहीं लिए, जो सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे के दरमियान मुनक़िद किया गया था हफ्ते के दिन। तृणमूल कांग्रेस, जिनके कुल 36 एमपीज है, जिसमें से 23 लोकसभा से है, इलेक्शन में वोट डालने की इजाज़त नहीं दी गई। इन्हें तृणमूल कांग्रेस से सिर्फ 2 एमपीज को वोट डालने के लिए इजाज़त दी गई।